हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत आप सबका। नमस्कार, ssc lab पर आपका ढेर सारा स्वागत है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं और आप अपनी एजुकेशन परस्यू करना चाहते हैं लेकिन आपके पास फीस देने के लिए सैलरी पैसे नहीं है, आपने सुना होगा आज की फीस बहुत ज़्यादा हाई है। आज के टाइम पर आईआईएम्स में अगर आप जाएंगे तो एक आईआईएम की फीस जानते हैं कितनी होती है? 14 लाख रुपए से लेके 27 लाख रुपए तक सिर्फ 2 साल के एमबीए की फीस होती है। 14 लाख से लेके 25, 26, 27 लाख रुपए तक एमबीए की फीस है ये। और आप हायर एजुकेशन में जाएंगे तो आपको ये पैसे आपको और ज्यादा देने पड़ते हैं अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स में। इवन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स की भी फीस इतनी ज्यादा है कि एक नॉर्मल व्यक्ति, एक मिडिल क्लास व्यक्ति जब किसी इंस्टीट्यूट में जाता है तो अपने पूरी पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद वो तकरीबन 5 से 6 साल तक वो सिर्फ उस इंस्टीट्यूट के लोन चुकाता रहता है। तो अभी इसी चीज के कम करने के लिए क्या किया गया है, आ, सरकार ने एक योजना लॉन्च करी है। इस योजना से बहुत सारे उन स्टूडेंट्स को, उन बच्चों को फायदा मिलेगा जो कि इन हाई फीस के चक्कर में उन स्कूलों में, उन कॉलेजेस में एडमिशन लेने का सोच भी नहीं सकते, क्योंकि उनके पास ये लोन लेने के लिए, आप देखिए अगर आपको पैसा जमा करना है, मान लीजिए आपको 10 लाख रुपए आपको फीस जमा करनी है, 10 लाख, आप थोड़ी देर सोच के देखिए कि अगर आपको 10 लाख रुपए सिर्फ पढ़ाई के लिए जमा करने हैं तो ये एक आम परिवार के लिए कितनी बड़ी रकम होती है। तो कई बार लोगों को अपने ड्रीम्स पे कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, लेकिन अब इस योजना के साथ में उनको अपने ड्रीम्स को कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा। ये एक नई योजना आ रही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, ये काबिल तारीफ योजना है ये एक। और योजना बताने से पहले हम आपको एक बात बताना, आ, बता, जरूर बता दें कि ये ड्रीम्स आपके तब पूरे होंगे जब आपके एग्जाम्स वगैरह को बढ़िया से क्लियर होते रहेंगे। तो इन एग्जाम्स को बढ़िया से क्लियर करने के लिए ना हमने यहाँ पर, आप यहाँ पर आएंगे, हमने ना दो सेक्शंस हैं, एक फ्री कोर्स का सेक्शन आपको यहाँ मिलेगा और एक प्रीवियस ईयर पेपर्स मिलेगा। इसमें बहुत अच्छी अच्छी मैगजीन्स और बहुत सारा फ्री कंटेंट डाला हुआ है, उसको जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइएगा, तो अब हम देख रहे हैं, देखिए ये है pm vidya lakshmi yojana. इस स्कीम के तहत क्या किया जाएगा कि इस स्कीम के तहत 10 लाख रुपए तक का लोन जो है ये कोई भी स्टूडेंट ले सकता है अपनी हायर एजुकेशन करने के लिए। और इसके कुछ क्राइटेरियाज हैं, ये भी हम बताएंगे अभी आपको। इसमें से जो 75% लोन है, माने 75% 10 लाख का कितना होता है, 7.5 लाख रुपीस, 7.5 लाख रुपए तक का जो लोन होगा उसके लिए सरकार की गारंटी होगी। अब इसका क्या मतलब होता है, और ये कोलैटरल फ्री होगा। देखिए आमतौर पर अगर आप एक बैंक में जाते हैं लोन लेने के लिए तो आप मान लीजिए बैंक से कहते हैं मुझे 10 लाख रुपए लोन चाहिए, तो बैंक आपको लोन तब देगा जब आप कुछ एक कुछ में भी सबसे बड़ी एक कंडीशन ये है कि आप गिरवी क्या रख रहे हैं। मान लीजिए अगर आप बैंक आपसे कहेगा अगर आप लोन नहीं दे पाते हैं तो उस केस में बैंक का पैसा तो डूब जाएगा, तो बैंक आपसे कहेगा कि आप एक इक्विवेलेंट अमाउंट की चीज को आप गिरवी रखिए।
वो आपके जमीन के कागजात हो सकते हैं, वो आपके गहने हो सकते हैं, वो आपके घर के पेपर्स हो सकते हैं कि आप अपना घर गिरवी रखिए कि अगर धोखे से आप वो पैसा नहीं लौटा पाए, आपकी मंशा सही थी, आपने गलत मंशा से लोन नहीं लिया था, लेकिन फिर भी अगर आप वो पैसा नहीं लौटा पाए तो बैंक आपका घर जब्त कर लेगा। तो ये क्राइटेरिया अभी तक होते थे। आप खुद सोच के भी समझ आ रहा होगा कि ये कितना स्ट्रिंजेंट क्राइटेरिया है, कितना डिफिकल्ट क्राइटेरिया है। कि देखिए, एजुकेशन एक गैम्बल भी है और ये ही एक टूल भी है जिससे जीवन बचाया जा सकता है। लेकिन हम जब education loan लेने जा रहे हैं तो हम ये हमें गैम्बल खेल रहे हैं। हम वो प्यारी एजुकेशन लेंगे, बहुत अच्छी एजुकेशन लेंगे उस इंस्टीट्यूट में जाके, लेकिन गॉड फॉरबिड अगर मेरी नौकरी उस समय नहीं लगी जो ग्रेजुएट करने के बाद तो क्या होगा, शायद मेरा घर क्या बैंक वाले ले लेंगे। इस डर से हो सकता है बहुत सारे लोग ये लोन ही ना लेते हों। तो इसके लिए क्या करा जाता है, अब सरकार आई है, सरकार ने बोला है कि देखिए ऐसा है, अभी तक जो आपको कोलैटरल, आपको गिरवी रखवानी पड़ती थी चीजें, अब नहीं रखवानी पड़ेंगी। तो यहां ये बोला जा रहा है, ये अश्विनी वैष्णव साहब ने इस चीज के बारे में बताया कि साढ़े सात लाख रुपए के कर्ज पर यानी पचहत्तर फीसदी क्रेडिट गारंटी मिल रही है विद्यार्थियों को, दस लाख तक मिलेगा सस्ता कर्ज। और क्रेडिट गारंटी का मतलब होता है कि अगर आप दस लाख का ये लिमिट है, इसमें इसमें से पचहत्तर परसेंट साढ़े सात लाख, साढ़े सात लाख रुपए तक के लोन को अगर आप नहीं भी चुकाते हैं ना, किसी कारण से अगर आप नहीं चुका पाते हैं, तो गवर्नमेंट दे देगी बैंक को वो पैसा, आपको नहीं देना पड़ेगा। अगर कोई आ, कोई ऐसी समस्या आ जाती है कि आपकी मान लीजिए नौकरी ही नहीं लगी, अब आप कहां से चुकाएंगे पैसा, क्या आपका घर गिरवी रख दिया जाएगा? नहीं। तो अब आपको अगर आप वो पैसा नहीं चुका पाते हैं तो सरकार आपका घर नहीं लेगी, बैंक आपका घर नहीं लेगा, बैंक आपकी दुकान, जो भी गहने, बैंक किसी चीज पे कब्जा नहीं करेगा। वो जो बैंक का पैसा है वो सरकार बैंक को दे देगी आपके बिहाफ पर, और सरकार आपसे कुछ नहीं लेगी उसके बिना, उसके एवज में सरकार आपसे कुछ नहीं लेगी। तो ये योजना है pm vidya lakshmi yojana. और दूसरी बात, आप यहां एक लाइन देख रहे हैं, विद्यार्थियों को दस लाख तक मिलेगा सस्ता कर्ज, माने जो एग्जिस्टिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा education loan का, फॉर एग्जाम्पल लगभग हमारे देश में education loan बहुत महंगा है, आपको पता है। हमारे वहां कार का लोन, ये आयरनी है देश की, हमारे वहां कार का लोन सस्ता है और एजुकेशन का लोन महंगा है। तो education loan की जो सामान आमतौर पर दर जो होती है वो बारह से चौदह परसेंट की होती है, तो आपको इस पे तीन प्रतिशत की रिबेट भी मिलेगी। तो अगर आप इस योजना के तहत लेते हैं तो आपको तीन परसेंट की रिबेट, यानी अगर कोई इंसान बारह परसेंट दे रहा है तो आप इस योजना के तहत हो तो आपको नौ परसेंट ही आपको education loan पे ऊपर रेट ऑफ इंटरेस्ट देना पड़ेगा। ये दो बहुत बड़ी चीजें हैं। अब प्रश्न ये आता है कि हम क्या हम इसके लिए एलिजिबल हैं? आइए इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखते हैं और देखते हैं क्या सबके लिए, क्या सबको ये लोन मिलेगा? नहीं। देखिए, जो भी छात्र ऐसे हैं जिनकी सालाना आय आठ लाख रुपए से, जिनके परिवार की सालाना आय आठ लाख रुपए से कम है, उनको ये बेनिफिट मिलेगा। यानी अगर आपके फैमिली इनकम का मतलब है आपके फादर की, अगर आपके सिर्फ फादर जॉब करते हैं तो फादर की जो सालाना इनकम है आठ लाख से कम है तो उनको ये लाभ मिलेगा। आपकी मदर भी, अगर मान लीजिए मदर भी जॉब करती हैं तो फादर मदर दोनों की सैलरी मिलाई जाएगी। मतलब आपकी फैमिली इनकम से आपका ये फैमिली इनकम का आठ लाख रुपए होता है। इसमें भाई बहन नहीं कंसिडर करे जाते हैं, फैमिली में सिर्फ फादर और मदर कंसिडर करे जाते हैं। तो आठ लाख रुपए से कम होना चाहिए और आप किसी भी जाति से हो सकते हैं, किसी भी धर्म से हो सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता इस योजना में। दूसरी चीज और है, और कितने सालों के लिए है, तो ये सात फाइनेंशियल ईयर्स के लिए, बेसिकली चौबीस पच्चीस से तीस इकतीस तक के लिए इसको लगाया गया है और इसके लिए छत्तीस सौ करोड़ रुपए सरकार ने अलग करे हैं। क्या ये किसी भी कॉलेज के लिए मिल जाएगी? नहीं, ये सिर्फ अच्छे कॉलेज के लिए मिलेगी जहां पर बच्चों का जो गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं। तो सरकार ने इसके लिए क्या किया हुआ है, कुछ कॉलेजेस को चूज किया है। और इसमें देखिए मोदी जी का ये ट्वीट है, a big boost to making education more accessible. Cabinet ने अप्रूव करा है pm vidya lakshmi scheme, जहां यंगस्टर्स जो है वो क्वालिटी एजुकेशन उनको मिल सकेगी। तो ये चीज आई है। अच्छा, अब देखिएगा यहां पर कहां किस पर्टिकुलर उसमें ऐसे इंस्टीट्यूट जिनकी एनआईआरएफ रैंकिंग जो है, ऑल इंडिया रैंकिंग की अगर हम बात करें तो ऐसी यूनिवर्सिटीज जो ऑल इंडिया टॉप हंड्रेड में आती हैं सिर्फ उनको मिलेगा, या ऐसे कॉलेज जो अपने स्टेट के टॉप दो सौ कॉलेजेस में आते हैं। अगर आप एनआईआरएफ की रैंकिंग देख रहे हैं तो आपको national institute of ranking framework अगर आप उसमें देख रहे हैं तो जो टॉप हंड्रेड कॉलेजेस हैं इंडिया के उन्हीं के लिए ये, अगर आप उनमें एडमिशन ले रहे हैं तो मिलेगी, या फिर अगर आप राज्य की बात कर रहे हैं तो आपके राज्य के जो टॉप टू हंड्रेड कॉलेजेस हैं उनमें मिलेगी। अब कॉलेजेस बहुत होते हैं एक राज्य में, जैसे अगर मैं सिर्फ आपको लखनऊ का बताऊं, हमारे लखनऊ में, लखनऊ के आसपास, सिर्फ और सिर्फ लखनऊ के आसपास तकरीबन दो सौ से ढाई सौ, अगर मैं फार्मा और लॉ और ये सब भी कॉलेज अगर मिला लूं तो तकरीबन ढाई सौ से तीन सौ कॉलेजेस सिर्फ लखनऊ के चालीस से पचास किलोमीटर रेडियस में खुले हुए हैं। ये तो मैंने सिर्फ एक शहर की बात बोली है। नोएडा में ऐसे भतेरों, मतलब दर्जनों दर्जन खुले हुए हैं मोहल्लों मोहल्लों में कॉलेजेस। तो इसीलिए बोला गया स्टेट के जो टॉप टू हंड्रेड है वहां, और एनआईआरएफ रैंकिंग में जो लोग पार्टिसिपेट करते हैं, जो कॉलेजेस, उनके टॉप हंड्रेड कॉलेजेस को ही अगर आप वहां एडमिशन ले रहे हैं तो आपको ये योजना का लाभ आप ले सकते हैं। तो ये थी पूरी pm vidya lakshmi yojana. आप बताइएगा क्या आपका, आपके कॉलेज की रैंक क्या है, और अगर आपको ये योजना, आपको इस योजना पे आपका क्या कहना है? क्या आप इस योजना के तहत अगर आपको लोन मिलता तो क्या आप इस लोन को, इस लोन का आप फायदा उठाना चाहेंगे, या क्या आप इस लोन को अगर आपको ये मिल रहा है तो क्या आप इसको लौटाल देंगे, या आपको क्या लगता है कि जनता वो जो सेवेंटी फाइव परसेंट सरकार गारंटी दे रही है, लोग जानबूझ के लोन गोल कर देंगे? आपको क्या लगता है ये जरूर से बताइएगा। ये थी पूरी pm vidya lakshmi yojana. उम्मीद है शायद आपको इससे कुछ बेनिफिट मिल पाए। और हाँ, एग्जाम के लिए तो खैर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इसको देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए, थैंक यू।